आज हम PB RATIO की चर्चा करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे? PB ratio, PB ratio, PB ratio क्या होता है? Price to book ratio. इससे पहले हम बुक वैल्यू की चर्चा करेंगे। किसकी करेंगे? बुक वैल्यू की चर्चा करेंगे। बुक वैल्यू, बुक वैल्यू क्या होती है? बुक वैल्यू को आप नेट एसेट्स भी कह सकते हो, ठीक है। कि कंपनी है, उसके मान लीजिए टोटल एसेट्स हैं आज प्रेजेंट टाइम, तो उसके पास कुछ देनदारियाँ होंगी। मान लो उसने लोन लिया होगा कहीं, किसी अगर लोन लिया होगा इंटरेस्ट भी दे, देना होगा, तो जो भी है देनदारियाँ उनको हम माइनस कर देंगे टोटल एसेट से, तो बुक वैल्यू प्राप्त हो जाती है, ठीक है। क्या प्राप्त हो जाती है? Book value. तो बुक वैल्यू बराबर कह सकते हैं हम टोटल एसेट्स और माइनस क्या कह सकते हैं कि टोटल, ठीक है, ठीक, टोटल लायबिलिटीज। अब मान लीजिए कोई कंपनी है, कुछ भी दिवालिया हो जाए, तो आज उसके पास इतनी संपत्ति होगी, कितनी होगी? नेट संपत्ति क्या होगी? टोटल एसेट जितनी देनदारियाँ। अब क्या आता है? बुक वैल्यू पर शेयर। अगर एक शेयर होल्डर को कितना अमाउंट मिलेगा वो इससे पता लगता है। क्या होता है कि बुक वैल्यू पर शेयर, ये क्या होगा, ये कैसे निकलेगा? जितनी बुक वैल्यू है, मान लीजिए बुक वैल्यू, जितनी बुक वैल्यू है, जितने शेयर होल्डर हैं भाई, स्वाभाविक है जितने शेयर होल्डर हैं उनसे डिवाइड कर दो, मिल जाएगी total, total number of share, total number of shares divide कर दीजिए तो हमें मिल जाएगी, ठीक है। मान लीजिए किसी में एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ कि टोटल एसेट मान लो कंपनी के पास है हंड्रेड, ठीक है, और टोटल लाइबिलिटीज कितनी है फाइव, तो बुक वैल्यू कितनी प्राप्त हो गई हमें? बुक वैल्यू मिल गई हमें नाइन्टी फाइव। अब हम निकालते लेते हैं बुक वैल्यू पर शेयर, इसको हम बी पी पी एस भी कह सकते हैं, ठीक है। बुक वैल्यू कितनी है? नाइन्टी फाइव आ गई।
और मान लीजिए टोटल नंबर ऑफ़ शेयर कितने हैं? फाइव है। तो कितना प्राप्त हो गया? तो हमारे पास आ गया बुक वैल्यू पर शेयर उन्नीस। तो एक शेयर होल्डर, एक शेयर होल्डर को उन्नीस रुपए मिलेंगे, ठीक है। अब आते हैं हम जो मेन है PB RATIO. अब PB RATIO निकालते हैं हम। PB RATIO निकालते हैं भाई, क्या निकालते हैं? PB RATIO. PB RATIO बराबर क्या होता है? PB RATIO बराबर क्या है? शेयर प्राइस, आज जो शेयर की कीमत है, शेयर प्राइस अपान क्या निकाला था? बुक वैल्यू पर शेयर। तो कितना आ गया हमारा शेयर प्राइस? मान लीजिए उसका कितना है, थर्टी एट है। बुक वैल्यू पर शेयर कितनी? नाइनटीन। तो कितना आ गया हमारा? टू आ गया। क्या आ गया? PB RATIO टू आ गया। ये हमें, इससे हमें ये पता चलता है कि जिसमें जब शेयर इन्वेस्ट किया तो उससे वो दुगने पर है, क्या है, उसका दुगना हो गया है प्राइस। तो ये है, मैं तीन एग्जाम्पल लेता हूँ। मान लो ये कंपनी ए है, कंपनी ए है, तो इसका PB RATIO है, PB RATIO निकालते हैं। मान लीजिए इसका शेयर प्राइस हंड्रेड है और बुक वैल्यू पर शेयर भी हंड्रेड है, तो कितना आ गया? वन आ गया। तो इसमें, इससे हमें ये पता चलता है कि उतना को उतना ही रहा, जितना शेयर प्राइस इन्वेस्ट किया था उस समय प्राइस था उतना ही आज भी है, ठीक है, कोई नहीं चेंज हुआ। अब एक लेते हैं कंपनी बी, इसका PB RATIO निकालते हैं, लेते हैं एग्जाम्पल। मान लीजिए इसका जो है हंड्रेड है और इसका है बुक वैल्यू पर शेयर क्या है, टू हंड्रेड है, और इसका क्या है, जो शेयर प्राइस क्या है इतना हंड्रेड है, तो इसमें क्या आ गया पॉइंट पॉइंट फाइव। इसका मतलब क्या हुआ कि आधा रह गया, जितना आज हमारा शेयर प्राइस कितना रह गया, हाफ रह गया, उसमें कितना था टू हंड्रेड था, ठीक है। अब क्या आता है पी, ये क्या है, इसमें क्या है टू हंड्रेड हंड्रेड, इसका कितना है टू आया, मतलब यहाँ कितना शेयर प्राइस टू हंड्रेड है या बुक वैल्यू पर शेयर कितना हंड्रेड था उसमें, तो इसमें क्या हो गया दुगना हो गया। तो इसमें ये है कि एक से जिनका कम अगर PB RATIO है वो कंपनी क्या है, कम अच्छी नहीं है, इनको अवॉइड करना चाहिए। और एक से ज़्यादा दो है, इनको मतलब है ये अच्छी कंपनी है। तो इसको एक से कम वालों को अंडर वैल्यूड भी कह सकते हैं, एक सुपर वालों को ओवर वैल्यू वो कह सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है, ऐसा नहीं होता है किंतु आप इसी से निकाल के कह दें ये कंपनी अच्छी है, हम डिसाइड कर लिया, नहीं यार इसी में इन्वेस्ट कर दिया, ये सबके लिए नहीं फिट होता है, अलग अलग सेक्टर के लिए भी अलग अलग होगा। मान लीजिए IT company आए, IT कंपनियों को तो पे बुक वैल्यू बहुत कम होगी, उनके पास कोई एसेट ही नहीं है, उनके पास केवल सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। अगर मान लो बहुत कंपनी जैसे हैं, कुछ कंपनी बहुत एसेट होते हैं, जैसे मान लीजिए इंडियन ऑयल कंपनी है, उसके देश भर में कितने पेट्रोल पंप होंगे, बहुत होंगे, तो उसकी बुक वैल्यू ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये हर जगह किसी भी फाइनेंशियल रेशियो, किसी एक फाइनेंशियल रेशियो से हम कंपनी की जांच नहीं कर सकते ये कंपनी अच्छी है, उसमें और भी फैक्टर होते हैं और, और भी फाइनेंशियल रेशियो होते हैं, तो उसी आधार पर हम डिसीजन लेते हैं।